हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 9 March 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है, युद्ध चल रहा है, उन सब के बीच में यूक्रेन की तरफ से एक स्टेटमेंट आती है कि ये नाटो की मेंबरशिप को ज्वाइन नहीं करने वाले या उसको लेकर एक तरीके से इनका फ़िलहाल कोई ऐसा उद्देश्य नहीं है। जो यहाँ के प्रेसिडेंट है जेलेंस्की और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, इनके बीच में जो सबसे ज़्यादा मेन कन्फ्लिक्ट है इसी चीज़ को लेकर है। रशिया चाहता था कि यूक्रेन एक न्यूट्रल कंट्री रहे, किसी मिलिट्री अलायंस को ज्वाइन न करे, और इनके बीच में ये जो एक मेन पॉइंट है इसको कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा, रशिया ने दो इम्पोर्टेंट रीजन को, जिसमें लुहांस्क और डोनेट्स्क करके इस तरह के जो रीजन थे उनको एक तरीके से एक इंडिपेंडेंट स्टेट माना गया था। उसी चीज़ को लेकर बोला गया कि उसमें कहीं ना कहीं ये कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी, यानी रशिया और यूक्रेन के बीच में अब चीज़ें आने वाले टाइम में हो सकता है कि युद्ध की समाप्ति हो, चीज़ें थोड़ी सी सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएगी, लेकिन इसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट पूरी दुनिया पर पड़ रहा है, उसको भी हम लोग देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे नाटो बेसिकली एक मिलिट्री अलायंस है जिसमें यूनाइटेड स्टेट का और वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री थी, बाद में बहुत सारी कंट्री इसको लेकर ऐड हुई। इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है रशिया भी। रशिया नहीं चाहता कि उसके आसपास की कोई कंट्री जो है वो ज्वाइन करा मिलिट्री अलायंस को, और डेफिनेटली एक सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से भी कंसर्न है। इनके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये जो प्रो रशियन टेरिटरी है, अभी हमने डिस्कशन किया, ये बेसिकली इनको रिकग्नाइज, जिसको व्लादिमीर पुतिन साहब ने एक तरीके से रिकग्नाइज किया था फरवरी ट्वेंटी फोर से पहले, और फरवरी ट्वेंटी फोर को एक स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन के नाम से उन्होंने एक ऑपरेशन लॉन्च किया यूक्रेन के अगेंस्ट। और इसके अलावा इन्होंने बताया कि बाद में ये भी बोला जा रहा है, ये जो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं यूक्रेन के जेलेंस्की, इन्होंने कहा कि हम गिव अप नहीं करेंगे, हम लड़ाई करते रहेंगे, फॉरेस्ट में हो, फील्ड में हो, शोर्स में हो, स्ट्रीट में हो, जहाँ पर भी फाइट करते रहेंगे। और आ, इन्होंने British prime minister Winston Churchill का एक तरीके से एग्जाम्पल भी दिया कि कैसे वार टाइम में उन्होंने अपने बहादुरी को प्रस्तुत किया था, वो सारी चीज़ें। फिलहाल यहाँ पर अगर आप देखेंगे पर्टिकुलर उसी चीज़ को लेकर इम्पैक्ट किया जा रहा है, और इन सब के बीच में क्या इम्पैक्ट पड़ रहे हैं यूक्रेन और रशिया के बीच में इस वॉर का, और भारत पर भी खतरनाक लेवल के असर पड़ेंगे, खासकर इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजेस है। अब आप लोगों के लिए पहला सवाल है, यूक्रेन और रशिया को लेकर हम लगातार डिस्कशन कर रहे हैं और कुछ इंपॉर्टेंट एरिया जो है लगातार इसमें न्यूज़ में है। यूक्रेन की ज्योग्राफिकल लोकेशन हमने कई बार पढ़ी है, मेंबर कंट्री उसके आसपास की जो नेबरिंग कंट्री उसके बारे में पढ़ा है। आप लोगों को आज फिर से नेबरिंग कंट्री नहीं बतानी है, बट बट क्योंकि ब्लैक सी के ठीक नॉर्थ में है यूक्रेन, आपको ब्लैक सी के आसपास जितनी भी मेजर कंट्री है उनको आपको मेंशन करना है। ये फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए होगा। इसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ दी गई है, जो बाइडन जो कि यूएस के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने रशियन ऑयल इंपोर्ट को बैन कर दिया है और रशिया ने वार्निंग करी थी कि अगर रशिया का ऑयल बैन होता है वेस्टर्न कंट्रीज़ में, खासकर अमेरिका में या वेस्टर्न यूरोप में, तो इसका इम्पैक्ट बहुत खतरनाक लेवल पर होगा। आज के समय में कच्चे तेल की कीमत 140 बैर डॉलर पर बैरल के आसपास पहुंच चुकी है और क्योंकि भारत तो बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करता है तो इसका इम्पैक्ट आने वाले टाइम में इंडिया पर भी पड़ेगा और ये कहीं ना कहीं टारगेट करने को लेकर होता है। यूनाइटेड स्टेट चाहता है कि दुनिया भर की कंट्री जो है वो रशियन ऑयल को बैन कर दें, ऑयल गैस एनर्जी इनका इंपोर्ट जो है यूएस नहीं करेगा। इंटरेस्टिंग चीज़ें ये है कि यूएस के अंदर रशियन ऑयल बहुत ही कम इंपोर्ट किया जाता है, लेकिन इसका इम्पैक्ट पड़ेगा वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री पर। क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, कैसे एक तरीके से एक एनर्जी क्राइसिस खड़ा हो सकता है, इसको लेकर भी डिस्कस करेंगे इकोनॉमी के पर्टिकुलर पेज में। इसके अलावा यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने बात करी भारत के प्राइम मिनिस्टर से और यूरोपियन यूनियन के लीडर से कि अब जो है वो इस कन्फ्लिक्ट को एंड करवाने में मदद करें। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि वर्ड्स अनफ नहीं है, अब इसमें एक्शन होना चाहिए, यानी केवल शब्द नहीं होने चाहिए बल्कि एक्शन इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर होना चाहिए। अगर ये चीज़ें बिल्कुल एंड ही करवानी थी तो ये जले इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क हो जाएगा कि यूक्रेन अगर ये सारी चीज़ें करनी थी, नाटो की मेंबरशिप नहीं लेनी थी, या एक तरीके से वो इन एरियाज़ को रेबल को पहले ही एक तरीके से स्वीकार करने वाला था, तो ये चीज़ें, ये जो डिज़ास्टर क्रिएट हुआ है, ये सारी चीज़ें होती ही नहीं। तो ये कहीं ना कहीं एक फॉल्ट है यूक्रेन का भी। यूक्रेन न्यूट्रल रह सकता था नाटो की मेंबरशिप को लेकर, ज़रूरी नहीं था कि उसको नाटो की नाटो की मेंबरशिप चाहिए, और उसका इम्पैक्ट जो है डेफिनेटली वो आप देखेंगे इस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर। इसके अलावा अगर एक न्यूज़ जो एयर टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से या एयर ट्रैवल के पर्सपेक्टिव से जो गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है कि जितनी भी इंटरनेशनल फ़्लाइट्स हैं उनको रिज्यूम किया जाएगा 27 मार्च से, और उसी के बारे में जानकारी दी गई है। और सिंपली ये बताया गया कि अब तक जो ट्रैवल काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन था, एयर बबल एग्रीमेंट था जिसके अंदर कुछ रिस्ट्रिक्टेड और लिमिटेड सी फ़्लाइट जो वो एक दूसरी कंट्री में जाती थी, क्योंकि ये सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और टूरिज़्म के पर्सपेक्टिव से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। टूरिज़्म इंडस्ट्री को कोविड नाइन्टीन ने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में फ़्लाइट्स का रिज्यूम होना ये एक टूरिज़्म इंडस्ट्री को रिकवरी के लिए और इकोनॉमिक रिकवरी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो चीज़ें इसके अंदर मेंशन करी गई है। इसके अलावा पर्टिकुलर कुछ इस एग्जाम, इस पर्टिकुलर पेज पर नहीं है। इसके बाद पेज नंबर 12 पर मेंशन किया गया है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, और अगेन यहाँ पर जो पेज नंबर 1 है उसके बारे में डिटेल से बताया गया है, लेकिन सेम चीज़ें हैं। जेलेंस्की साहब ने हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब से बातचीत करी, यूक्रेन ने ड्रॉप किया कि नेटो की मेंबरशिप जो वो नहीं लेगा, लेकिन इन सब के बीच में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आती है, जैसे Many Indian volunteer to join Ukraine legion करके जो वर्ड मेंशन किया गया है। बेसिकली यूक्रेन ने एक वेबसाइट ओपन करी थी जिसके अंदर ये बताया गया दुनिया भर के जो वॉलंटियर्स हैं वो यूक्रेन की आर्मी को या यूक्रेन की फोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन इन कॉन्टेक्स्ट में एक Student न्यूज़ में आया कि भारत के एक Student ने इसको ज्वाइन किया और अगर ऐसा करता है तो क्या होता है, उस कॉन्टेक्स्ट में उसके बारे में जानकारी दी गई है। बेसिकली हमारे अगर आप देखेंगे इंडियन पिनल कोड के अंदर एक प्रोविज़न है, ये भी यहाँ पर मेंशन किया गया है चैप्टर 6 सेक्शन 121 से लेकर 130 इंडियन पिनल कोड, ये ऑफेंसेस अगेंस्ट द स्टेट के अंडर आएगा और अगर ऐसा होता है तो इस व्यक्ति को 7 साल तक सज़ा हो सकती है या फाइन, दोनों इसमें हो सकता है। यहाँ पर इम्पोर्टेंट ये है कि मान लेते हैं अगर हम कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, हमारे देश की फॉरेन पॉलिसी बिल्कुल न्यूट्रल है इस पूरे मामले में, हम ना तो यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं और ना ही रशिया के अगेंस्ट कहीं ना कहीं हमारा कोई स्टेटमेंट है, हम बिल्कुल न्यूट्रल स्टेटमेंट इसमें जारी हो रहे हैं जहाँ पर भी आप प्लेटफॉर्म पर देखेंगे। उस कॉन्टेक्स्ट में कोई भी व्यक्ति अगर स्टेट की या कंट्री की फॉरेन पॉलिसी के अगेंस्ट वर्क करता है तो ये कहीं ना कहीं एक क्राइम की तरह है। इसी इसीलिए यहाँ पर सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो लगातार इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि कोयम्बटूर तमिलनाडु का कोई Student है जो वहाँ पर पढ़ने गया था और नेशनल एयरस्पेस यूनिवर्सिटी के अंदर ये पढ़ने गया था, इनका नाम है आर सेनिकेस करके, और इनको कहीं ना कहीं हो सकता है कि अरेस्ट किया जाए या ये जॉर्जियन नेशनल लीजियन करके कोई पैरामिलिट्री यूनिट है वहाँ पर उसको ज्वाइन उन्होंने किया था। तो आने वाले टाइम में इस तरह के केसेस भी आपको देखने को मिलेंगे और कई सारे न्यूज़ आती है, जैसे अगर आप देखेंगे इस्लामिक स्टेट को किन्होंने कई लोगों ने ज्वाइन किया था, भारत के जो नागरिक थे जो सीरिया के अंदर या इराक के अंदर थे, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी स्टेट की, क्या उनको वापस लाए ना लाए, उनके अगेंस्ट मुकदमा चले, वो सारी चीज़ें हैं। लेकिन इस पूरे मामले में इंक्वायरी होगी और इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है पूरा का पूरा इशू बेसिकली क्या है, ठीक है। इनके अलावा चाइना में बहुत सारे Student जो मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए पढ़ने जाते हैं, मेडिकल डिग्रीज़ के लिए पढ़ने जाते हैं, खासकर एमबीबीएस के लिए, उनके लिए भी एक प्रॉब्लम है कि वो वापस नहीं जा पा रहे यूनिवर्सिटी में, और अगर वो जून तक वापस नहीं गए तो उनकी डिग्रीज़ भी कैंसिलेशन हो सकती। इस तरह की जानकारी यहाँ पर इस पर्टिकुलर पेज में मेंशन की गई है। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे, जैसे ही हमें पता चलता है कि कच्चे तेल की कीमत लगातार बढ़ रही है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर हमारे जो ऑयल एंड पेट्रोलियम मिनिस्टर है, natural gas and petroleum minister Hardeep Singh Puri साहब, इन्होंने कहा कि ऑयल फर्म जो है डिसाइड करेगी कि फ्यूल के प्राइसेस क्या होने चाहिए, क्योंकि अभी क्या होता है डेली बेसिस पर आप देखेंगे फ्यूल के प्राइसेस चेंज होते रहते हैं। और यहाँ पर ये बताया गया कि टैरिफ कनेक्टेड नहीं है पोल से, ये कोई इसका कोई रिलेशन नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पर बेसिकली एक क्वेश्चन था, एक रेफरेंस के बारे में राहुल गांधी साहब ने एक स्टेटमेंट दी थी कि इलेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं, फ्यूल के प्राइस बढ़ने वाले हैं, अपने अपने व्हीकल जाइए, अपने टैंक्स जो है भरवा लीजिए। तो उस कॉन्टेक्स्ट में एक जवाब दिया गया कि ये डिपेंड करता है, फ्यूल को लेकर कोई क्राइसिस नहीं है, कंट्री के पास एनफ फ्यूल है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर ये भी बताया गया कि हम अल्टरनेट्स जो है वो डेफिनेटली इसको लेकर काम करेंगे कि कैसे चीज़ों को और ज़्यादा सॉर्ट आउट किया जा सकता है और अच्छे तरीके से इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है, या इसके अल्टरनेट क्या होंगे कि क्रूड ऑयल अगर महंगा होगा तो उसका क्या अल्टरनेट होगा, सरकार क्या करेगी। देखो इसके यहाँ पर दो प्रॉब्लम होगी। पहला, अगर कच्चा तेल बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है तो सरकार की मजबूरी हो जाएगी कि वो उसको बेचेगी, क्योंकि टैक्स जो है वो अगर आप देखेंगे स्टेट गवर्नमेंट का तो रेवेन्यू का बड़ा हिस्सा इसी से आता है। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। अगर टैक्स कम किया बहुत ज़्यादा तो सरकार को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, अगर टैक्स कम नहीं किया तो कंज्यूमर पे करेंगे, और कंज्यूमर पे करेंगे तो ओवरऑल जो है वो इकोनॉमिक रिकवरी को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा ये तेल। इवन रशिया ने तो ये भी स्टेटमेंट दी कि अगर रशिया के ऑयल और गैस पर बैन लगाया जाता है तो आने वाले टाइम में ये 300 बैरल पर डॉलर के आसपास हो सकता है, ठीक है। तो इतना अगर तेल इंक्रीज हुआ गलती से भी तो इसका इम्पैक्ट तो उसको मतलब आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कितना ख़तरनाक होगा। इसके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है कि भारत और चाइना के बीच में जो बायलेटरल डिस्प्यूट्स हैं, bilateral dispute in the sense कि अगर बाउंड्री रिलेटेड जो इश्यूज़ है उनको सॉर्ट सॉर्ट आउट करने के लिए फिफ्टींथ राउंड की बातचीत होगी और उसी के बारे में जानकारी दी गई है कि फ्रेश राउंड ऑफ टॉक्स जो होगी और बेसिकली कैसे बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट करना है। इस बातचीत में कुछ चीज़ें निकलने की पॉसिबिलिटी है। अगर आपको याद होगा अभी चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि दोनों कंट्री जो है वो किसी थर्ड कंट्री के बहकावे में ना आए और चीज़ों को आपस में मिलकर सॉर्ट आउट करें। लड़ाई करना या एक तरीके से इश्यूज जो क्रिएट होते हैं उसका दोनों कंट्री में से किसी को भी बेनिफिट्स नहीं होगा। इसी चीज़ को लेकर बताया गया है कि 11 मार्च को जो है वो फिफ्टीन राउंड की बातचीत होगी। अब तक 14 राउंड की बातचीत हो चुकी है जिसके अंदर पंगोंग शो, गलवान, गोगरा एरियाज, इन एरियाज़ को लेकर कुछ चीज़ें जो है वो सॉर्ट आउट हो चुकी है जो ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगी। इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर अगर आप बात करें, यहाँ पर आप देखेंगे इस पर्टिकुलर रीजन में जो है बाउंड्री डिस्प्यूट आपको देखने को मिलेंगे। इनमें से कई सारे फ्रैक्शन पर चीज़ें सॉर्ट आउट हो रही है और अभी कुछ एरियाज़ में जो है चीज़ें सॉर्ट आउट करने को लेकर लगातार डिस्कशन आपको देखने को मिलेगा। डिप्लोमेटिक, मिलिट्री, पॉलिटिकल अलग अलग लेवल पर जो है डिस्कशन हो रहा है। पॉलिटिकल इन द सेंस की जब सरकार सीधी बात करती है, डिप्लोमेटिक हमारे ऑफिसर्स बात करते हैं, मिलिट्री हमारी जो DEFENCE पर्सनल या मिलिट्री पर्सनल जो बात करते हैं वो इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। तो जो अभी तीन मेन एरियाज हैं जिसमें हॉट स्प्रिंग है, डेमचोक और देपसांग, इनको सॉर्ट आउट करना है। इसी चीज़ को लेकर जो डिस्कशन जो वो किया जाएगा। और अगर ये चीज़ें सॉर्ट आउट होती है तो ये गेम चेंजर होगा भारत और चाइना के बायलैटरल रिलेशन के पर्सपेक्टिव से भी। हालांकि डिस्प्यूट के बावजूद भी इंडिया और चाइना का जो बायलैटरल ट्रेड है वो 125 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा रहा था और उसका अगर आप देखेंगे भारत बड़ा हिस्सा इंपोर्ट करता है, यानी अभी भी हमारी इंपोर्ट्स पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है। डिपेंडेंसी करती है किसके ऊपर? चाइना के ऊपर। बहुत सारी चीज़ें हम लोग इंपोर्ट करते हैं। इसके बाद यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन आई कि official to be sensitize to digital media ethics करके जो न्यूज़ है, यहाँ पर मेंशन किया गया कि इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने अप्रोच किया कि जितने भी राज्यों के डायरेक्टरेट है इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन के मामले में कि वो सेंसिटाइज करिए ऑफिशियल को कि code of ethics and procedure जो बनाए गए थे किसके मामले में, डिजिटल मीडिया के कॉन्टेक्स्ट में। तो उसके मामले में बताया गया कि पार्ट थ्री जो information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021, ये जब कोड बने थे इसका बेसिकली मतलब ये था कि जितने भी डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर है, वेबसाइट है, पोर्टल है, यूट्यूब न्यूज़ चैनल्स हैं, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म है, या जो वेब सीरीज़ या फिल्म्स इस तरह की चीज़ें होती हैं, इनको लेकर एक कोड ऑफ एथिक्स होगा जो इनको फॉलो करना पड़ेगा। और उसके बाद अगर आप देखेंगे बहुत सारे जैसे ट्विटर है, फेसबुक है, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन सबको ऑफिसर्स को अपॉइंटमेंट करना पड़ा था और ये जो रूल है वो लागू करने पड़े थे। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये रूल। और डिजिटल अगर आप देखेंगे digital media ethics code intermediaries guidelines के कॉन्टेक्स्ट में। इसके बाद पेज नंबर 14 पर बात करते हैं। पेज नंबर 14 पर एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट के बारे में बात की जा रही है, वो है वुमेन पुलिस ऑफिसर्स के लिए जो क्रेच, क्रेच की फैसिलिटी है या जहां पर वो अपने बच्चों की देखभाल कर सकते हैं। बेसिकली क्रेच को लेकर एक रूल भी है। अगर आप देखेंगे लेबर लॉज के अंदर एक इम्प्लीमेंटेशन ये कानून भी बना था कि अगर 50 से ज़्यादा महिलाएं किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर या कहीं पर जॉब करती है तो वहाँ पर क्रेच की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। क्योंकि कल इंटरनेशनल वुमेन डे था, इंटरनेशनल वुमेन डे के एक तरीके से उपलक्ष्य में डिसीजन लिया गया है कि हर राज्य में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक जो है क्रेच की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये एस्टेब्लिशमेंट की जाएगी, ठीक है, ताकि पुलिस के मामले में अगर आप देखेंगे जो चैलेंजेस है महिला पुलिसकर्मियों के सामने, उनको वो ओवरकम कर पाएँ, उसको कहीं ना कहीं चीज़ों को सॉर्ट आउट कर पाएँ। इनके अलावा यहाँ पर मेंशन किया गया कि labour code on social security 2020 में ये मेंशन है कि अगर 50 और उससे ज़्यादा एस्टेब्लिशमेंट में या एम्प्लॉय काम करते हैं वहाँ पर क्रेच की फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करनी चाहिए और एक दिन में चार बार उनको वहाँ पर विजिट करने की परमिशन होगी। हालांकि ये जो कानून है अभी भी नोटिफाई नहीं किए गए हैं। इसके अलावा मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 उसको इम्प्लीमेंटेशन ऑलरेडी कर दिया गया है, लेकिन इसको अभी भी नोटिफाई करना बाकी है। और अगर आप देखेंगे 2013 में parliamentary committee on empowerment of women in on its twenty first report इनमें मेंशन किया गया था कि जो महिला पुलिसकर्मी है उनकी वर्किंग कंडीशन को लेकर अभी भी आ, कई सारी फैसिलिटीज़ नहीं है। इंश्योर करिए कि एडुकेट टॉयलेट्स हों, allocate additional funds for them, यानी उनके लिए एक्स्ट्रा फंड का जो है वो इंतज़ाम होना चाहिए। और नंबर ऑफ पुलिस वुमेन जो है एज़ कंपेयर टू मेल वो अभी भी बहुत ही कम है, टेन परसेंट के आसपास है, इसको इंक्रीज़ किया जाना चाहिए। टारगेट ये है होम मिनिस्ट्री का कि एटलीस्ट thirty three percent women personnel जो है वो हो पुलिस फोर्सेज के अंदर। और 2010 में केवल फोर परसेंट था, अभी दस परसेंट तक इंक्रीज़ हुआ है, इंक्रीज़ हो रहा है लेकिन अभी भी एज़ कंपेयर टू मेन या मेल काउंटर पार्ट ये कम फैसिलिटीज़ है। इनके अलावा क्रेच फैसिलिटीज़ जो है वो डेफिनेटली महिलाओं को एक कॉन्फिडेंस बूस्टर भी देंगी और उनको स्ट्रेंथन देगी मेंटल लेवल पर भी कि आने वाले टाइम में वो अपनी फंक्शन को और ज़्यादा स्मूथ कर पाए या उसमें और ज़्यादा इन्वॉल्व हो। तो डेफिनेटली ये एक अच्छा डिसीजन है आप कह सकते हैं ministry of women and child development का। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है जिसको लेकर बात की जा रही है, मोटर व्हीकल एक्ट करके, और ये बेसिकली चार कंट्रीज़ के साथ एक पैक्ट हुआ था। हालांकि बाद में भूटान की जो पार्लियामेंट है उन्होंने इसको रेटिफिकेशन नहीं किया था। बी इसको बोला जाता है बी बी आई एन करके, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, ठीक है। इसमें जो भूटान है वो उसकी पार्लियामेंट ने इसके साथ एग्री नहीं हुआ कि ये एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएगा, इकोनॉमिकली उनके लिए वायबल नहीं है। इन सब के बाद बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल ये अब इसके साथ आगे बढ़ेंगे। इन तीन कंट्री जो है इसको लेकर कंटिन्यू इसको लेकर काम करेंगे। ये तीन कंट्री इस पे नेक्स्ट स्टेप क्या होगा ताकि एक एग्रीमेंट हो गुड्स का और पीपल की मूवमेंट को लेकर, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक सब ग्रुप के बारे में बात की जा रही है बिम्स्टेक करके, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, जिसके अंदर बांग्लादेश, नेपाल एंड भूटान ये तो हैं ही, और भी बहुत सारी कंट्रीज इसके अंदर आती हैं। और वो चार कंट्री कौन-कौन सी आती है ये आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके अंदर टोटल सेवन वर्ड्स हैं और इसके अंदर सेवन कंट्री भी पार्टिसिपेट करती हैं। यहाँ पर बांग्लादेश, नेपाल और भूटान के बारे में मेंशन किया गया है। आप लोगों को कमेंट करना है कि जो बिम्स्टेक है इसके अंदर total number of seven countries जो है वो कौन-कौन सी है वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसी के लिए भारत के प्राइम मिनिस्टर इस मंथ में कोलंबो में एक मीटिंग होने वाली है इस, इस ग्रुप की, वहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए जा सकते हैं।
अगर आप देखेंगे इसको लेकर मीटिंग हुई थी कोविड नाइन्टीन में को लेकर और फिर बहुत सारे प्रोटोकॉल पैसेंजर और कार्गो मूवमेंट को लेकर लगातार ट्रायल्स हुए हैं। भूटान की पार्लियामेंट ने इसको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए यहाँ की पार्लियामेंट ने इसको रेटिफाई नहीं किया था। उनका ये मानना था कि भाई ये जो है हमारी एनवायरनमेंट को, हमारे एक तरीके से जो एक तरीके से बोल सकते हैं कि एनवायरनमेंट को, क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाएगा। भूटान वो कंट्री दुनिया की जो एनवायरनमेंट को, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा फोकस करता है। और उसके बाद उन्होंने कहा था कि आप तीन कंट्री जो आगे बढ़ी हम इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, हमारे लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट जो है वो पहली प्रायोरिटी के अंदर है और वो रखा भी जाता है। अगर आप देखेंगे ग्रोस हैप्पीनेस इंडेक्स जो है लॉन्च किया था भूटान ने कि हमारे लिए हैप्पीनेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसी को लेकर वो प्रायोरिटी रखता है। और कार्बन नेगेटिव कंट्री है ये। कार्बन नेगेटिव का मतलब है कि ग्रीन हाउस गैसेज का बहुत ज़्यादा एमिशन नहीं होता, बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेंगे और करंट इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में उनकी टॉप प्रायोरिटी के अंदर ये अभी है। इसके बाद अब ये कंट्री जो है उसको लेकर आगे बढ़ेगी तीनों कंट्री। हालांकि बहुत लंबा टाइम हो गया, 2015 में साइन किया गया था एग्रीमेंट, अभी भी इसकी प्रोग्रेस काफ़ी ज़्यादा स्लो है और आने वाले टाइम में ये फाइनल प्रोटोकॉल्स को फॉलो करे और एग्रीमेंट इम्प्लीमेंट हो, इसको लेकर जो है वो डिबेट आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद श्रीलंका के जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो इंडिया के अंदर फिर से आ रहे हैं और श्रीलंका इस टाइम पे दुनिया की वो कंट्री बन चुकी है जो लगातार पैसे की शॉर्टेज फेस कर रही है और इनका जो फॉरेक्स रिजर्व है वो भी लगातार कम हो रहा है। अगर आप भारत का देखेंगे तो 630 बिलियन डॉलर के आसपास है, इनका तो एक बिलियन डॉलर के आसपास जो है वो कहीं ना कहीं होगा। इस कॉन्टेक्स्ट में ये लगातार क्या कर रहे हैं, वहाँ पर फ्यूल की शॉर्टेज हो रही है, बेसिक फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं हो रही है। अगर फ्यूल की शॉर्टेज तो तब थी जब इनका जो फॉरेक्स रिजर्व काफ़ी ज़्यादा कम है। आने वाले टाइम में क्योंकि फ्यूल के प्राइस बढ़ने वाले हैं, कच्चे तेल की कीमत ऑलरेडी बढ़ रही है, लोकल लेवल पर भी ये बढ़ेगी, तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा। श्रीलंका लगातार कोशिश कर रहा है कि जितनी भी दुनिया से वो लोन ले सकते हैं ले, और इकोनॉमिक क्राइसिस बोल सकते हैं कि श्रीलंका के अंदर ये लगातार बना हुआ है। UPSC प्रीलिम्स 2022 में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है इकोनॉमिक क्राइसिस के पर्सपेक्टिव में। लेबनान, वेनेजुएला, ये जो कंट्री आपको नज़र आएगी, इसी तरीके से श्रीलंका इस पर्टिकुलर रीजन में साउथ एशिया के अंदर वो कंट्री जो फाइनेंशियल क्राइसिस फेस कर रही है। ये चाहते हैं कि भारत इनको और ज़्यादा मदद करे। भारत ने ऑलरेडी इनको 1.4 बिलियन डॉलर का अमाउंट दिया है, पैसा प्रोवाइड किया है, तो भाई अब ये लगातार बात कर रहे हैं कि हम, हमें और ज़्यादा पैसे दे, हमें दिक्कत हो रही है, हमें प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा फेस कर रहे हैं। इसके अलावा ऑलरेडी भारत ने 1.4 बिलियन डॉलर की असिस्टेंट प्रोवाइड करी है, 400 डॉलर का यहाँ पर यहाँ पर 400 डॉलर नहीं होगा, ये कुछ आई थिंक मिलियन है या कितना ये मेंशन करना भूल गए, क्योंकि 400 डॉलर तो बहुत ही कम अमाउंट हो जाएगी। तो ये चेक करना, आई थिंक ये 400 मिलियन डॉलर है, ठीक है। तो 400 डॉलर जो है, 400 मिलियन, ये बेसिकली करेंसी स्वैप एग्रीमेंट हुआ है। करेंसी स्वैप का मतलब क्या है कि हमारे पास डॉलर तो है नहीं, आप हमारी करेंसी में जो है पैसा ले लीजिए। 500 मिलियन डॉलर की जो इन्होंने पेमेंट थी करनी थी, उनको लेकर डेफरमेंट कर दिया गया कि भाई थोड़े दिन बाद करेंगे, अभी हमारे पास पैसा है नहीं, दिक्कत हो रही है, खर्चा बहुत ज़्यादा हो गया और बच्चों की शादी हुई, वो सारी चीज़ों को लेकर। इसके अलावा 500, अ, मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी गई थी इनको फ्यूल इंपोर्ट्स के लिए। लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब है कि सिंपली आप 500 मिलियन डॉलर तक लोन ले सकते हैं। लाइन ऑफ क्रेडिट को अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर भी देखेंगे, लाइन ऑफ क्रेडिट एक अरेंजमेंट है बिटवीन ए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, खासकर bank और एक क्लाइंट के बीच में होता है, जिसमें मैक्सिमम लोन अमाउंट मेंशन की जाती है कि कस्टमर बोरो कर सकते हैं। ये भी लोन ही है, ठीक है, आपको पेमेंट करनी है और एक इंटरेस्ट के साथ आपको पेमेंट करनी है। इसके अलावा आप ये चाहते हैं कि एक बिलियन डॉलर का असिस्टेंट जो नेगोशिएशन में है उसको फास्ट ट्रैक कर दिया जाए, फाइनल स्टेज में है, और डिप्लोमेटिक सोर्सेज के थ्रू पता चलता है कि जैसे इनकी विजिट होगी ये, अ, भारत इनको प्रोवाइड की जा सकती है। तो लगातार दुनिया भर की कंट्री से फाइनेंशियल असिस्टेंट ये प्रोवाइड, अ, ले रहे, मदद की कोशिश कर रहे हैं। चाइना, जापान या इसके अलावा जितने वर्ल्ड bank हो, आईएमएफ हो, इसके अलावा इंडिया, कई सारी कंट्री से इन्होंने पैसा ले रखा है। अब इतना पैसा ले रखा है तो पे कैसे करेंगे? जैसे चाइना तो पे करवा लेता है, कैसे? इनकी बहुत सारी जो पोर्ट है, एयरपोर्ट है, वो लीज पर इनको देने पड़ते हैं और अल्टीमेटली कंट्री जो वो बिक जैसी जाती है। जैसे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को चाहे, अ, पाकिस्तान बोलता है कि दुनिया का सबसे बड़ा डेवलपमेंट है, उनको ये नहीं पता कि एक दिन जिस ग्वादर पोर्ट पर आप बोला जाता है उसके ब्रैकेट में पाकिस्तान लिखा जाता है, वहाँ पर चाइना लिखा जाएगा और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को पाकिस्तान एक अल्टीमेटली उनकी, अ, न्यू कॉलोनी जैसी आपको देखने को मिलेगा, न्यू कॉलोनिज्म जैसी वर्ड्स आपको इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में क्या चीज़ें चल रही है, यहाँ पर शी जिनपिंग जो कि प्रेसिडेंट हैं चाइना के, उन्होंने दुनिया भर को कहा कि रिस्ट्रेन करिए, चीज़ों को सॉर्ट आउट करिए। इसको लेकर उन्होंने, अ, मैक्रोन, एमनुअल मैक्रो है और ओलाफ शोल्ज़, ये जो है ये जर्मनी के चांसलर है, मैक्रोन जो है वो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, इनसे बातचीत करी कि भाई चीज़ों को सॉर्ट आउट करवाइए क्योंकि इसका इम्पैक्ट जो है वर्ल्ड इकोनॉमी पर ख़तरनाक लेवल पर पड़ेगा। अगर ये बातें चाइना जो कि दुनिया की सेकंड, अ, बिगेस्ट इकोनॉमी है, लार्जेस्ट इकोनॉमी आप बोल सकते हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में अगर ये बात बोली जा रही है तो इसके बहुत ज़्यादा मायने भी है। और इसको लेकर ये बताया गया कि इसका इम्पैक्ट काफ़ी ज़्यादा होगा।
और इनका सैंक्शन को लेकर, चाहे ग्लोबल फाइनेंस की स्टेबिलिटी को लेकर हो, एनर्जी सप्लाई को लेकर हो, ट्रांसपोर्ट हो, सप्लाई चेन, इन सब में कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा। चाइना ने भी रशिया के एक्शन को जो है कंडेम नहीं किया, क्योंकि रशिया और चाइना बहुत अच्छे दोस्त है। जैसे भारत और रशिया के रिलेशन है, इसी तरीके से चाइना के बहुत अच्छे रिलेशन है। चाइना की फ्रेंडशिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथन हुई थी पिछले महीने। प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जो है उन्होंने बीजिंग के अंदर जो विंटर ओलंपिक की ओपनिंग सेरेमनी थी उसके अंदर पार्टिसिपेशन किया था। कोई स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप के अंदर इन्होंने बताया कोई लिमिट नहीं है और इन्होंने बेसिकली मॉस्को को लेकर ये बताया गया कि स्पेशल ऑपरेशन, रशिया हमेशा ही बोलता है कि हमने एक स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन यहाँ पर लॉन्च किया है और बेसिकली न्यू नाजी लीडर्स को अनसेट करने के लिए रशिया का मेन टारगेट जो है यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जेलेंस्की, उनको सीट से हटाना, दूसरे उनके फेवर वाले प्रेसिडेंट को वो वहाँ पर चाहते हैं। इसके अलावा कई सारी चीज़ें जो है वेस्टर्न कंट्री बोलते हैं कि बेसलेस प्रिटेक्स्ट है इन्वेजन करने के मामले में, आप 44 मिलियन पीपल को कैसे इन्वेज कर सकते हैं, ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन है। इसके अलावा बात करेंगे यहाँ पर पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो है फेस कर रहे हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन, यानी इनकी सरकार के अगेंस्ट कुछ वहाँ के जो एमपीज हैं उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन वो लेकर आएंगे। नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब होता है कि उनको सरकार का या एक तरीके से जनता का समर्थन हासिल नहीं है, या आप बोल सकते हैं अविश्वास प्रस्ताव। हालांकि नो कॉन्फिडेंस मोशन में जनता का डायरेक्ट नहीं होता, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो, या जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं उनका कितना समर्थन है कितना नहीं है उसको लेकर, क्योंकि इनको एटलीस्ट चाहिए कितने 172 मेंबर की सपोर्ट चाहिए, 342 यहाँ की पार्लियामेंट में टोटल सीट्स है। लेकिन एंड में इन्होंने देखो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई गई है। डेमोक्रेसी और आदि परादि जो डेमोक्रेसी होती है उसमें अंतर होता है। इन्होंने मेंशन किया कि आर्मी मेरे साथ खड़ी है, it will never support thieves, ये कभी भी चोरों को सपोर्ट नहीं करेगी। ये जो शब्द है आप देखेंगे डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेसी में डेमोक्रेटिक सेटअप से चीज़ें होती है और बड़ी इंटरेस्टिंग होती है। पाकिस्तान की कैबिनेट की कोई भी आप फोटोग्राफ देखिए, उस फोटोग्राफ में एक तरफ यहाँ के मिनिस्टर होंगे और लेफ्ट हैंड साइड यहाँ के आर्मी के जनरल्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये किस तरह की डेमोक्रेसी है समझ से परे है। और वो ये कई बार वर्ड इस्तेमाल करते हैं कि आपको सबसे पहले घबराना नहीं, तो ये खुद घबरा रहे हैं क्योंकि इनके अगेंस्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन जो वो आने वाला। अब आप लोगों के लिए सवाल है, जब हम नो कॉन्फिडेंस मोशन की बात करते हैं, विश्वास प्रस्ताव की बात करते हैं, तो आपको नीचे कमेंट करना है कि क्या भारत के संविधान में नो कॉन्फिडेंस मोशन का जिक्र है? अगर जिक्र है नहीं है तो कहाँ पर ये किस प्रोसीजर के अंदर जो है नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है, किस आर्टिकल के अंदर, किस पर्टिकुलर पार्लियामेंट्री लॉज के अंदर नो कॉन्फिडेंस मोशन भारत की पार्लियामेंट में लाया जाता है, ये ज़रूर आप कमेंट करिए। यानी नो कॉन्फिडेंस मोशन के बारे में आपको जो भी इन्फॉर्मेशन पता हो आप नीचे कमेंट करेंगे।
इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर 16 जो कि बिजनेस या इकोनॉमिक पेज है। यहाँ पर मेंशन किया गया कि oil prices increase will certainly impact on economy. जैसे जैसे तेल की कीमत बढ़ने के बारे में न्यूज़ पता चल रही है उसको लेकर ये बताया जा रहा है कि डेफिनेटली अगर तेल की कीमत बढ़ती है तो ये इकोनॉमी को डायरेक्टली इम्पैक्ट किया जाता है, वही चीज़ें बताएगी। मैंने कई बार बताया कि जैसे यहाँ पर आप देखिए हंड्रेड रुपये तेल की कीमत नज़र आ रही है, ठीक है। अगर तेल की कीमत बढ़ती है तो क्या होता है, सबसे ज़्यादा फ्यूल बेस्ड इन्फ्लेशन क्रिएट हो जाएगी। जैसे सब ट्रांसपोर्टेशन एक इंपॉर्टेंट रहा कॉस्ट में इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। अगर ट्रांसपोर्टेशन महंगी होगी तो बहुत सारी चीज़ें जो है अल्टरनेटली महंगी हो जाएगी, और बहुत सारी चीज़ें अगर महंगी होगी इंटर इनडायरेक्टली तो वो कंज्यूमर को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेगी, और तेल पर बहुत ज़्यादा चीज़ें डिपेंड करती हैं, और ओवरऑल ये हमारी इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाएगी, इकोनॉमिक रिकवरी को नुकसान पहुंचाएगी। अब बात करते हैं, मैंने फ्रंट पेज पे बताया था कि जो बाइडन ने डिसीजन तो ले लिया कि वो इंपोर्ट को बैन करेंगे रशिया को, हालांकि ये रशियन ऑयल बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते नहीं हैं यूएस, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि हम बैन करेंगे। इसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है, तेल की कीमत फिर से इंक्रीज़ हो रही है, one thirty nine point three one three पर बैरल के आसपास इनकी कॉस्ट हो चुकी है। इसके अलावा जैसे इन्होंने अनाउंसमेंट किया, ब्रिटेन ने भी कहा कि भाई हम फेज मैनर में इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। यूरोपियन यूनियन ने कहा, जो यूरोपियन यूनियन 40% गैस और वन, वन क्वार्टर जो है ये रशिया से ऑयल परचेज करता है, वन क्वार्टर मतलब फोर्थ हिस्सा, ठीक है, यानी 25%। इसके अलावा इन्होंने अगर आप देखेंगे रशिया ने वार्निंग करी थी कि अगर रशिया के ऊपर जो डिपेंडेंसी इनके ऊपर है, रशिया, इन्होंने कहा कि टू थर्ड जो इम्पोर्ट्स है वो रशिया से कट कर लेंगे इस साल के एंड तक। लेकिन रशिया ने ये बोला था कि अगर यू, जो यूरोपियन कंट्री उन्होंने रशिया के ऊपर सैंक्शन लगाया तो ये यूरोप को नेचुरल गैस सप्लाई से कट कर देगा और नॉर्ड स्ट्रीम वन जो पाइपलाइन है उसको बंद कर लेगा। नॉर्ड स्ट्रीम काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, अभी नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन भी न्यूज़ में थी और जिसको लेकर जिसका काम कंप्लीट हो चुका लेकिन वो एक्टिवेट नहीं है, उसको लेकर जर्मनी ने कहा कि वो अभी इसको इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेंगे। और देखिए बड़ा एनर्जी क्राइसिस आपको देखने को मिलेगा खासकर यूरोपियन कंट्रीज़ में। और इसके अलावा ऑल आउट इकोनॉमिक वॉर के मतलब है कि रशिया के अगेंस्ट एक तरीके से इकोनॉमी को इनको ध्वस्त करने का एक टारगेट बनाया है, लेकिन ये केवल रशियन इकोनॉमी को नहीं, जब एक कंट्री की इकोनॉमी, बड़ी कंट्री की इकोनॉमी जो कोलैप्स करती है तो इसका इम्पैक्ट दुनिया भर की इकोनॉमीज पर पड़ता है। और डेफिनेटली हमारे लिए प्रायोरिटी है भारत, और भारत की इकोनॉमी पर भी इन सब का इम्पैक्ट पड़ेगा। इंडिया और रशिया, इंडिया यूएस और इंडिया और वेस्टर्न कंट्रीज़ के रिलेशन पर भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कुछ आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने आज डिस्कशन करी। कुछ सवाल जो आपसे पूछे गए हैं ज़रूर नीचे कमेंट करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।